दोस्तो आज किस वेडियो में मैं नमबर बन साबन का रिवीव करने वाला हूँ नमबर बन साबन मार्केट में बहुत ही तेजी से भिक रहा है और इसके रजल्ट भी बहुत ही तेजी से मिल रहे हैं दोस्तो नमबर बन साबन में लेमन और एलो बेरा मिलाया गया है हाला कि कंपनी ने ये नहीं बताया कि लेवन और एलोबेरा कितनी मात्रा में मिलाया गया है लेकिन बात करूँ इस सावन की तो जिस सावन आम सावन से मुझे काफी अच्छा लगा है और इसके रजल्ट भी अच्छे देखने को मिले है दोस्तो इसके लगातार इस्तमाल करने से आपकी गोरी निखार तुचा आती है और हाथ और चेहरा एकदम शौक्ट बना रहता है चेहरे के लिए तो नमबर बन का काम करता है दोस्तो क्योंकि इसमें एलोबेरा और नीबू मिलाया गया है आपने सुनाई होगा एलोबेरा से आप अपने कील मुहासे पिमपल छाई या धब्बे हर चीज़ दूर कर सकते हैं और दोस्तो आगे मैं एलोबेरा का भी एक वेडियो बनाऊंगा अपने इस चैनल पर जिसमें मैं आपको कील मुहासे को दूर भगाने का नुश्का बताऊंगा अब दोस्तो बात करें नंबर वन शाबन के प्राइस की तो यह जी दोस्तो दस रुपे की प्राइस में आता है और जब हम इसके चार पैकेट लेते हैं तो हमको दो रुपे या ती रुपे की छूट दी जाती है जानी की 10 रुपे का लेते हैं यदि हम तो हमको 6 रुपे के पढ़ जाते हैं और यदि हम एक पैकेट लेते हैं एक शाबन तो हमको 10 रुपे का प्राइब हो जाता है अब दोस्तो बात करें कि यह शाबन को जदी हम लेके रख लें तो कितने दिनों तक रखा जा सकता है तो हाला कि दोस्तो हर एक शाबन की हर एक डेट अलग अलग होती है लेकिन इसमें आप डेट देखले कि कब बना हुआ है देखी यहाँ पर दो तारीक जाए दो स्रा मन्त और 2020 को यह बनाया गया है ठीक है तो यहाँ पर लिखा है यूज बिफोर 24 मन्त फ्रॉम डेट आफ पैकेड जाने की पैकें के आप 24 मन्त तक इसको प्रियोग कर सकते हैं जाने की दो साल तक आप इसको प्रियोग कर सकते हो ठीक है यह बहुत अच्छी बात इस नमबर वन शावन की अब बात करें इसमें क्या क्या सामागरी मिलाएं ग जिससे इसको अर्वेतिक गिंती में दिया गया है और कहते हैं नमबर वन सावन लगाईए और अपनी इसकीन तुचा को इसकीन की जाने की जो चेहरा है में जहाई या फुनिया है उसको दूर कर कीजिए और यह कापी अब तक साहता भी देता है हमको चेहरे के लिए बहुत आप्टर शॉप्ट मालूम चलता है हमारे गालों चेहरों में रौना का जाती है अब बात करें इसकी शामगरी की तो दोस्तों शामगरी कंपनी ने मैंसन की है मैं आप बताता हूं यह रही दोस्तों यहां पर देखिए शामगरी मैंसन की है शॉडियम प्लामेट शॉडिय तो इसका मतलब दोस्तों यह है कि इसमें केमिकल का प्रियोक किया गया है यहां भी आप देखेंगे तो किलोराइड, सौडियम, फारमूर, जाने कि यहां पर जो है ना पूरी हद्टा को जो लिस्ट दी है कि क्या कैसे सामागरी मिलाई यह लेकिन दोस्तों यहां पर यह नही है वो काफी अच्छी लगती है मुझे और बिल्कुर नीवू की भाति इसकी खुस्बू आती है तो आप जब इस सावन का प्रियोक करेंगे तो आपको भी बहुत ही अच्छा मैसूस होगा और आपको एकदम नीवू की तरह इसकी खुस्बू नजर आएगी और इसके अच्छा लगा वीडियो यदि अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब कर दें मिलता हूं मैं एक और प्रोड़क्ट को लेकर की तब तक के लिए जय हंद जय भारत वंदे मात्रम